साथियों नमस्कार, मैं हूँ Archana Dubey. मेरे सेल चैनल Archana Dubey acupressure पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, मैंने एक video बनाई थी जिसमें heart के बारे में बताया कि कैसे किस उंगली को देख करके आप पहचान सकते हैं कि आपके heart के किस पार्ट में प्रॉब्लम आई है। और इसके बाद मैंने एक video बनाई जिसमें मैंने ये भी लिखा था कि किस तरीके से आप उन डायग्नोसिस किए हुए हिस्से में जहाँ प्रॉब्लम आई है उसको कैसे ट्रीट कर सकते हैं। आज मैं एक अलग video लेकर आई हूँ जिसमें को आपने थंबनेल में पढ़ ही लिया होगा कि कहीं आप भी heart attack की लाइन में तो नहीं खड़े हैं। तो मैं heart के पीछे इन दिनों क्यों पड़ी हूँ, उसका रीज़न ये है कि सर्दियों का जो ये मौसम है ये heart के लिए बहुत घातक होता है। बाकी मौसम में भी होता है, लेकिन जाड़े में इसकी संभावना कुछ ज़्यादा ही बढ़ जाती है। इसलिए मुझे लगा कि जब एक्यूप्रेशर इतना ऑथेंटिक है और आप लोगों ने आजमाया भी है, बहुत सारे कमेंट्स आते मुझे अच्छा लगता है कि पॉइंट दबा करके उन्होंने अपने heart attack को अपने कंट्रोल में कर लिया, हॉस्पिटल वो सेफली पहुंच गए। और न केवल सेफली पहुंच गए बल्कि डॉक्टर भी चकित और हैरान थे कि कैसे आप इतने मैसिव heart attack से बच गए, आज भी सुरक्षित हैं। तो इसीलिए मुझे लगा कि नहीं, हमें भी इसके बारे में बात करनी चाहिए। तो क्या heart attack अचानक से हो जाता है? पता नहीं चलता, क्योंकि बहुत सारे लोगों में आपने सुना होगा कि अचानक से हो गया। हालांकि अचानक से नहीं होता, सिम्टम देता है, लेकिन क्या पता वो heart attack ही है। हम जनरल टर्म में हर एक उसके बीमारी को heart attack ही बोल देते हैं, जबकि heart attack की जगह heart failure भी होता है, कार्डियक अरेस्ट भी होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो हमें इनमें डिफ्रेंशिएशन आना चाहिए, वो अलग की बात है। लेकिन फिर भी जहाँ तक heart attack की बात है तो इसमें मैं बता दूं कि थर्टी लाख डेथ हर साल आपके केवल heart से होती है, यानी 2.5 लाख पर मंथ लगभग ये होती है heart से डेथ, और उसमें भी 60% हमारे इंडियंस होते हैं। और अगर हम हेल्थ बजट की बात करें तो अभी 2020-21 की अगर बात करें तो इसमें 94,000 करोड़ का बजट सैंक्शन हुआ, और जो जिसमें 137% इंक्रीमेंट हो करके अभी इस समय की बात करें 21-22 में तो ये हो गया 2.23 लाख करोड़, इतना बजट सैंक्शन हो रहा है हमारे ऊपर। यानी इसका कहने का मतलब क्या हुआ कि इतने हमारे केसेस बढ़ते जा रहे हैं। और जब से कोरोना आया तो पोस्ट कोविड कॉम्प्लिकेशन में भी heart attack बहुत आया है। तो ऐसा नहीं कि सिम्टम नहीं देता, सिम्टम देता है, हम उसको पहचान नहीं पाते हैं। तो आज मैं आपको इन्हीं के बारे में बताने आई हूँ और बताने के साथ में ट्रीटमेंट भी बताऊंगी। तो आप इस video को पूरा लास्ट तक देखते रहिएगा ताकि कोई भी इम्पोर्टेंट पार्ट आपसे मिस नहीं होने पाए।
तो सबसे पहले मैं आपको प्रूफ दे दूँ कि क्यों मैं फोर्टीज़ के पीछे पड़ी हूँ, क्यों मैं कह रही हूँ कि इस एज ग्रुप में ज़्यादा होता है। तो अगर मैं कुछ लोगों के नाम लूँ जिसको आप भी जानते होंगे तो शायद समझ पाएंगे। एक नाम है केवल कपिल देव जी का, जिनको अटैक आया था 61 ईयर की एज में। इसके अलावा अगर आप बात करें रेमो डिसूजा जी, सौरभ गांगुली जी का और सिद्धार्थ शुक्ला जी का, और अभी एक ब्रह्मा मिश्रा जिन्होंने मिर्ज़ापुर की सीरीज़ में किसी ललित नाम का रोल निभाया था, उनकी तो 38 की एज में ही हो गई थी। जितने भी हैं, mister Ranjan Rao CEO SAP India के, उनकी भी 42 की एज में डेथ हुई। तो जितने भी नाम मैं बता रही हूँ सब फोर्टीज़ में ही हैं। ब्रह्मा मिश्रा जी की अभी कुछ दिनों पहले डेथ हुई, तीन दिन तक वो बाथरूम में ही रहे, बाद में उस पता चला कि उनकी तो तीन दिन पहले डेथ हो गई, किससे, अटैक से। तो इन जितनों के भी आप एज देखेंगे सब फोर्टीज़ में ही आपको मिलेगी। तो ऐसा क्यों हो रहा है, फोर्टीज़ में ऐसा क्या है? तो इसके बहुत सारे रीजंस हैं। तो पहले मैं इनके कॉजेज़ बता देती हूँ, फिर मैं सिम्टम बता दूँगी, फिर आपको पॉइंट पे ले आऊँगी। तो अगर हम कॉज की बात करें तो एक तो है हमारा खान पान, डेली रूटीन। इसमें अगर हम बहुत ज़्यादा fried food, refined food, smoke कर रहे हैं, स्मोकिंग कर रहे हैं, सिगरेट ले रहे हैं और खूब उल्टा पुल्टा कर रहे हैं अपनी लाइफ में, तो ये बहुत बड़ा एक कारण बनता है। इसके अलावा आपका ब्लड में अगर कोलेस्ट्रॉल बढ़ रहा है, ट्राइग्लिसराइड बढ़ रहा है, स्ट्रेस है, टेंशन है, और सबसे ज़्यादा आपके कोरोना अगर पहले हो चुका है तो इसमें भी बहुत सारे लोगों को ये कॉम्प्लिकेशंस आए हैं। तो हमें इन कारण पर भी ध्यान देना है। और अगर मैं बात करूँ इन्वेस्टिगेशन की तो बहुत सारे इन्वेस्टिगेशन है, टीएमटी टेस्ट है, कोरोनरी एंजियोग्राफी है, कार्डियोग्राम है, ईसीजी है, बहुत सारी जांचें हैं। लेकिन जब हमें कोई सिम्टम हो तब तो हम जाएंगे वहाँ, ऐसे तो नहीं जा सकते। तो सिम्टम हो या कोई ऐसा आपके बॉडी में डिजीज़ हो तो हमें कब अलर्ट होना चाहिए वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो अगर आप ब्लड प्रेशर के रोगी हैं, शुगर के रोगी हैं, ओबेसिटी है, जिम में हाई वर्कआउट कर रहे हैं, आपने देखा होगा या तो वर्कआउट या तो बाथरूम में, ये दो जगह है जहाँ पर हार्ट अटैक सबसे ज़्यादा हो रहा है। इसका भी मैं एक video आपको बना के दूंगी कि क्यों बाथरूम में ही हार्ट अटैक ज़्यादा आते हैं।
फ़िलहाल अभी मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ कि अगर आपको बीपी है, आपको शुगर है, आपको ओबेसिटी है, कोलेस्ट्रॉल रहता है, ट्राइग्लिसराइड है, तो आप ज़्यादा डेंजर जोन में हैं। ये तो हुई बीमारियों की बात। अगर हम साइन और सिम्टम की बात करें तो breathing trouble, specially while walking, अगर आप चल रहे हैं और आपके सीने में भारीपन लगता है, आप चल नहीं पाते हैं, तो ये बहुत बड़ा संकेत है आपके heart के लिए। चाहे आपके कोलेस्ट्रॉल वगैरह ये जो पैरामीटर बताए ये चाहे बढ़ा हो या नॉर्मल हो, बढ़ा है तो और ही ज़्यादा आप अलर्ट जोन में हैं, और अगर नहीं बढ़ा हुआ है तो और ये सिम्टम आ रहे हैं तो भी आपको एक बार अपने आप को वॉच करना चाहिए। हैवीनेस इन चेस्ट, और इसके साथ एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम जहां हम बहुत कंफ्यूज करते हैं वो है हमारा गैस्ट्रिक ट्रबल। आपने खाना तो बिल्कुल सादा ही खाया था, लेकिन उस खाने के बाद भी अचानक से आपको इतनी गैस बन रही, इतनी गैस बन रही है कि आप बिल्कुल परेशान हो जा रहे हैं। घबराहट, उलझन, पसीना आना, उल्टी होना, वॉमिटिंग टेंडेंसी होना, लूज मोशन होने लग जाना, तो इसको आप हल्के में ना लें। ये आपके heart attack का प्राइमरी सिम्टम है। और कुछ लोगों को प्रोमिनेंट चेस्ट में पेन होकर के पूरा हाथ में भारीपन होना, छोटी उंगली तक जाना, ये सिम्टम होते जो क्लासिकल एंजाइना के या heart attack के सिम्टम होते ही हैं। तो ये मैं क्यों बता रही हूँ? ये मैं इसलिए बता रही हूँ कि आप छोटी-छोटी चीज़ों को जो इग्नोर करते हैं, यही आपके अर्ली साइन होते हैं, और जिसको हम अवॉइड करते रहते हैं, या हमने गैस की कोई दवा खा ली या ब्रीदिंग ट्रबल है तो हमने थोड़ा अपनी स्पीड कम कर ली, तो हमें अवॉइड नहीं करना है, हमें उस पर फोकस करना है कि वाई इट इज़. अगर हम उसको फोकस कर लेंगे तो हमें ऐसी चीज़ें नहीं होंगी। ठीक है, तो मैंने आपके कॉजेज़ पे बात कर ली, सिम्टम पे बात कर ली, साइन पे, इन्वेस्टिगेशन पे बात कर ली। अब मैं आपको बताने वाली हूँ इसका जांच करने का एक ख़ास तरीका। सामने आप यहाँ एक पिक्चर देख रहे हैं जिसमें छोटी उंगली में यहाँ पर एक पॉइंट बताया गया है। You believe it और not but it is true. अगर आपको heart से जुड़ी कोई भी समस्या है तो आप यहाँ पर दबा करके प्रोब एक लें और दबा करके देख लें। अगर यहाँ पर दर्द हो रहा है तो इसका मतलब है कि हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आपके heart में कुछ तो है। अब ये कुछ तो है, आप इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं, या तो कोलेस्ट्रॉल होगा, ट्राइग्लिसराइड होगा, कुछ भी होगा, लेकिन कुछ भी हो करके ये आपके heart को ब्लॉक कर रहा है।
तो अगर यहाँ पर दर्द है तो आपको फियर हो जाना चाहिए कि भाई हमें कुछ तो है, अपनी डाइट को रेगुलेट करना शुरू कर दीजिए। आप में टेंशन, स्ट्रेस या अल्कोहल कंजप्शन है, स्मोकिंग है, सिगरेट है, व्हाटएवर जो भी आप रॉन्ग कर रहे हैं आपको भी पता है, तो उसको आप जांच लीजिए। और अगर आपने यहाँ पर दबाया, दोनों हाथों में दबाना है, ऐसा नहीं कि हार्ट लेफ्ट साइड है तो लेफ्ट दबाएंगे, राइट नहीं दबाएंगे, दोनों साइड दबाना है और चेक करना है। वैसे भी आप देखेंगे तो लेफ्ट साइड में पेन ज़्यादा मिलता है। तो अगर आपने दबाया और आपको दर्द नहीं मिला, इसका मतलब है कि आपका हार्ट ओके है। लेकिन कितने सालों तक के लिए ओके है? 10 से 20 साल तो आप एंजॉय कर ही सकते हैं। लेकिन अगर आपने ऐसी हालत में उल्टे पुल्टे काम शुरू कर दिए तो इसकी संभावना बन सकती है कि वो 10-20 साल का जो ड्यूरेशन है पहले भी आ जाए। तो आपको इतना बड़ा एक उपहार मिल गया एक्यूप्रेशर के रूप में कि आपने दबाया और इमीडिएट आपकी इको हो गई, इमीडिएट आपका स्ट्रेस टेस्ट हो गया, इमीडिएट आपका जो सिटी एंजियोग्राफी होता है वो हो गया। और क्या चाहिए? तो घर बैठे आप इस पॉइंट को दबा करके अपने हार्ट की सेहत का ध्यान रख सकते हैं। तो आई होप कि आपको ये video अच्छी लगी होगी। इस पर हमने बहुत सारे बना रखे हैं, आठ या नौ वीडियोस मैंने डाली हैं ऑलरेडी कि किसी के पंपिंग पावर काफ़ी कम थी, उसको बढ़ाना था तो कैसे करें, तो उसको भी मैंने दिखाया है प्रूफ के तौर पर कि पहले ट्वेल्व परसेंट थी, फोर्टी परसेंट हो गई। आज भी अभी भी हमारी उनसे पेशेंट से बातचीत होती है, अभी वो बिल्कुल नॉर्मल है, पॉइंट भी नहीं लगा रहे। इसी तरीके से आपके हार्ट अटैक होते समय क्या पॉइंट दबा के कंट्रोल कर सकते हैं, कौन कौन से साइन होते हैं, कैसे, तो बहुत सारी हैं। तो मैं उसकी जो प्लेलिस्ट है वो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल देती हूँ, जो ऊपर आई बटन है इसमें भी रहता है, तो आप वहाँ से भी चेक करके देख सकते हैं। और अगर आपको किसी भी तरीके की कोई समस्या है तो आप हमसे ऑनलाइन कंसल्ट भी कर सकते हैं, उसका नंबर सामने जो स्क्रॉल कर रहा है यहाँ से ले सकते हैं। और video पसंद आई हो तो लाइक करें, क्योंकि लाइक करने से लगता है कि हाँ ये उपयोगी तो है। साथ में करें कमेंट, और कमेंट में क्या करना है कि आपका कोई भी ऐसा केस हो कि आपको हार्ट की परेशानी हो और आपने दबाया और ये मैच कर गया, तो आपको सरप्राइज़ होना चाहिए कि अरे वाह, हमें तो घर बैठे अपनी डायग्नोसिस मिल गई। और जिसको नहीं है, जिन्होंने दबाया और दर्द है तो उन्हें अलर्ट होना है। तो कैसे कैसे आपने इसको समझा वो बताइए, और आगे ये भी बताइए कि आपको किस टॉपिक पर video चाहिए। तो जिस टॉपिक पर मेजॉरिटी कमेंट्स आएंगे तो उसको मैं समझ जाऊंगी कि हमें इसी पर बनाना चाहिए, आपकी यही डिमांड है तो उस पर मैं बना दूंगी। और साथ में शेयर भी करिए अपने एक्यूप्रेशर के ग्रुप में, तो ज़रूर शेयर करें ताकि ये ज्ञानार्जन होता रहे।
जो मैंने सीखा है अपने गुरुओं से, वो मैं आपको देती हूँ। मैं चाहती हूँ आप भी बांटें ताकि और भी ये विधा दूसरों तक फैलती चले। और आखिरी में मैं बात कहूँगी सब्सक्रिप्शन के लिए कि आप हमारे इस चैनल को कर लें सब्सक्राइब अगर आप नए हैं, और सब्सक्राइब करने के साथ ही लास्ट में जो बेल का आइकन है उसको दबा के ऑल पर हिट कर देंगे तो जितनी video मेरी होंगी उसका जो मैसेज है वो आप तक पहुंच जाएगा और आप video को तुरंत देख पाएंगे। और जो हमारे पुराने साथी हैं उनके लिए कहूँगी कि सब्सक्राइब तो कर लिया है, लेकिन चेक कर लीजिए ऑल का बटन दबाया है कि नहीं। अगर नहीं दबाया होगा तो आपको सिलेक्टेड वीडियोस मिल जाएंगी, कुछ मिलेंगी कुछ नहीं मिलेंगी, तो ऑल वाले बटन को हिट कर दीजिए। तो आज बस इतना ही, फिर मिलूँगी आगे इसी विषय को कंटिन्यू करते हुए। धन्यवाद, नमस्कार।